नमस्कार, आप देख रहे हैं news world india और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे बड़ी खबर से और बड़ी खबर आज की जो है, जो कि धीरे धीरे दिन की बड़ी खबर बन जाएगी, वो खबर आ रही है पंजाब के तरनतारन के सरहाली पुलिस स्टेशन की, जहां पर देर रात रॉकेट लॉन्चर से हुए हमले में खालिस्तान समर्थक आतंकियों का हाथ बताया जा रहा है। सूत्रों के मुताबिक पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI के इशारे पर खालिस्तान समर्थक आतंकियों ने पंजाब में सक्रिय अपने स्लीपर सेलों के माध्यम से इस घटना को अंजाम दिया। बताया जा रहा है कि ये आरपीजी अटैक है, ये हमला सरहाली में किया गया। ये वही जगह है जहां पर कुख्यात गैंगस्टर हरविंदर सिंह उर्फ रिंदा का पैतृक घर है। हालांकि सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार पिछले दिनों रिंदा की पाकिस्तान में मौत हो गई थी। सूत्रों की माने तो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI रिंदा के टेरर को कायम रखना चाहती है। इसी वजह से माना जा रहा है कि सांकेतिक तौर पर यह अटैक किया गया। दरअसल कुख्यात आतंकी रिंदा खालिस्तानी समर्थक था, लिहाजा उसके खौफ को बनाए रखने की कोशिश की जा रही है। इससे पहले मोहाली में पंजाब के इंटेलिजेंस के ऑफिस पर भी अटैक हुआ था। अब इसी तर्ज पर तरनतारन के सरहाली में हमला हुआ। हमले के बाद पंजाब की पुलिस पूरी तरह से अलर्ट है। पंजाब के डीजीपी सरहाली के लिए रवाना हो गए हैं। वहीं बीजेपी नेता मनजिंदर सिंह सिरसा ने इस हमले के बाद पंजाब की भगवंत मान सरकार पर निशाना साध दिया। उन्होंने कहा कि तरनतारन में अमृतसर भटिंडा हाईवे पर स्थित सरहाली में पुलिस स्टेशन पर रॉकेट लॉन्चर से अटैक किया गया, लेकिन आप संयोजक अरविंद केजरीवाल के फरमान पर भगवंत मान गुजरात और दिल्ली में व्यस्त हैं। साथ ही कहा कि सरकार से उम्मीद है कि पंजाब में शांति और सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए जाएं। तो ये बड़ी खबर और ये तरन तारन में अटैक के पीछे खालिस्तानी आतंकियों का हाथ भी बताया जा रहा है। बताया जा रहा है कि कुख्यात आतंकी रिंदा खालिस्तानी समर्थक था। हालांकि पता चला कि पाकिस्तान में उसकी मौत हो गई, लेकिन उसके खौफ को बरकरार रखने के लिए ये तमाम हमले या अटैक किए जा रहे हैं। तो पंजाब के तरनतारन के सरहाली पुलिस स्टेशन पर देर रात रॉकेट लॉन्चर से हुए हमले में खालिस्तानी समर्थक आतंकियों का हाथ बताया जा रहा है, जो अब तक की अपडेट सामने आ रही है, जो तस्वीरें आप देख सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI के इशारे पर खालिस्तान समर्थक आतंकियों ने पंजाब में सक्रिय अपने स्लीपर सेलों के माध्यम से इस घटना को अंजाम दिया है और पाकिस्तान में अब बीजेपी आम आदमी पार्टी को घेरती हुई नजर आ रही है। और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए दिल्ली ब्यूरो चीफ सैयद मुबशिर मेरे साथ जुड़ गए हैं। सैयद, पंजाब में ये हमला हुआ है रॉकेट से और साथ ही साथ ये कहा जा रहा है कि जो प्लानिंग है वो स्लीपर सेल के द्वारा की गई थी और इसीलिए ताकि जो खौफ है वो कहीं ना कहीं बना रहे। तो रॉकेट लॉन्चर से हमला हुआ है सैयद।
अब बिल्कुल काजोल, देखिए जिस तरीके से पंजाब के तरनतारन के सरहाली पुलिस स्टेशन में तकरीबन 1 से 1:30 बजे की रात ये हमला हुआ है। बता अभी फिलहाल अगर ताज़ा अपडेट की बात करें तो किसी के जान माल के नुकसान नहीं हुआ है। सिर्फ ग्लास पर आकर जो एंट्री गेट पे जो एक ग्लास का डोर था उस पर आया जो वो टूटा है। उसके बाद अभी किसी जान माल के नुकसान का अटैक नहीं। हालांकि जांच एजेंसियां मौके पर मौजूद हैं और अभी भी पूरी तरीके से उसकी जांच की जा रही है कि आखिर ये किसका है। और दूसरी सबसे बड़ी बात कि इस हमले में किसका हाथ है ये अभी क्लियर नहीं हो पाया। हालांकि बताया जा रहा है सूत्रों के मुकाबले से कोई खुफिया एजेंसी है जो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI, उसके इशारे पर खालिस्तान समर्थक आतंकियों ने इस तरह की चीजों को अंजाम दिया हो। लेकिन फिलहाल अभी भी कुछ कहना थोड़ा सा जल्दबाजी होगी। शाम तक स्थिति साफ होगी या किसी ने अगर इसकी जिम्मेदारी ली तो तब भी स्थिति साफ हो सकती है कि इस तरीके का अटैक आखिर क्यों गया है। वहीं दूसरी तरफ अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो लगातार जिस तरीके से पंजाब को में लॉ एंड ऑर्डर को लेकर कई सारे मामले आए, चाहे वो सिद्धू मूसेवाले मर्डर केस का हो, जिस तरीके से और भी कई ऐसे गैंगस्टर हैं, चाहे वो ड्रग माफिया हो जिनको लेकर कई सारे मामले सामने आए, उसको लेकर लगातार पंजाब सरकार, भगवंत मान की सरकार को, आम आदमी पार्टी की सरकार को बीजेपी और कांग्रेस पूरी तरीके से घेरने की कोशिश में फिलहाल लगी हुई है। काजोल,
बिल्कुल सैयद, और बताया तो ये भी जा रहा है कि ये वही जगह है जहां पर कुख्यात गैंगस्टर हरविंदर सिंह, जो कि उसका जो रिंदा है उसका पैतृक गांव है। तो बताया ये भी जा रहा है कि उसके खौफ को कायम करने के लिए, ताकि उसका खौफ बना रहे, इस वजह से उसके जो स्लीपर सेल थे उन्होंने ये हमला करवाया है।
देखिए काजोल, अभी कुछ भी कहना थोड़ा सा जल्दबाजी होगी क्योंकि किसी तरीके की जो कड़ियां हैं वो जोड़ने की कोशिश जो इंटेलिजेंस है वो करने की हो रही है, क्योंकि इससे पहले भी पंजाब के इंटेलिजेंस ऑफिस पर अटैक हुआ था। इसी तर्ज पर तरनतारन के सरहाली में भी हमला हुआ जो देर रात देखने को मिला, जबकि हमले के बाद पुलिस पूरी तरीके से अलर्ट है, जो जांच एजेंसियां हैं वो पूरी तरीके से अलर्ट है। लेकिन ये इससे भी जो गुरेज नहीं किया जा सकता, इसको भी डिनाई नहीं किया जा सकता कि इस तरीके की हरकत अपना जो गैंगस्टर हरविंदर सिंह था वो अपने वर्चस्व को कायम रखने के लिए किया गया हो। जी
सैयद, लेकिन भगवंत मान सरकार जो है वो कितनी अलर्ट है, क्योंकि अगर पंजाब की बात की जाए तो बीजेपी इस पूरे मामले को लेकर सरकार को घेरती हुई नजर आ रही है, कह रही है कि जो पंजाब की सरकार है वो गुजरात और दिल्ली में बिजी है, पंजाब में क्या हो रहा है इस ओर मुख्यमंत्री कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं।
देखिए, ये राजनीतिक एक कहासुनी हो सकती है। जिस तरीके से विपक्ष में चाहे बीजेपी हो चाहे कांग्रेस हो, वो पूरी तरीके से भगवंत मान सरकार को घेरने की कोशिश जरूर करेगी, क्योंकि मौका इस तरीके का, अगर एक पुलिस स्टेशन के ऊपर इस तरीके से रॉकेट लॉन्चर से हमला होता है तो मामला गंभीर और संगीन माना जाता है, क्योंकि सरकार के ऊपर दायित्व है कि लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करे, अपने इंटेलिजेंस को एक्टिव करके रखे, और दूसरी तरफ पुलिस का जो अमला है वो कहीं ना कहीं इसमें इस तरीके की चूक बताई जा रही है। तो उन सब चीजों पर नजर है। राजनीतिक तौर पर एक दूसरे पे कटाक्ष करना या यूं कहें कि उसको घेरना ये कोई नई बात नहीं है। इससे पहले भी कई बार ऐसे मामले आए हैं जिसमें बीजेपी हो या कांग्रेस हो, पूरी तरीके से आम आदमी पार्टी की सरकार को या किसी की भी सरकार, इससे पहले भी अगर दूसरी सरकारों में भी इस तरीके के हमले तो विपक्ष हमेशा लगातार घेरता आ रहा है। और ये बात सही भी है कि जिस तरीके से गुजरात चुनाव था, हिमाचल चुनाव था, दिल्ली चुनाव था, तो मुख्यमंत्री भगवंत मान समेत आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल पूरी तरीके से बिजी थे, लेकिन सरकार भगवंत मान चला रहे हैं, मुख्यमंत्री भगवंत मान है, इसको लेकर कहीं ना कहीं भगवंत मान पर सवाल जरूर खड़े हो सकते हैं कि आखिरकार आप चुनावी व्यवस्था है आपकी अपनी पार्टी की, वो अलग चीज है, लेकिन जो इस स्टेट के मुखिया आप हैं उसका लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना भी जिम्मेदारी आपकी है। काजल।
चलिए ठीक है सर, शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो ये पूरा मामला पंजाब का, जहां पर पंजाब के तरन तारन में रॉकेट लॉन्चर से पुलिस स्टेशन पर हमला किया गया है और उसके पीछे कहीं ना कहीं ISI के स्लीपर सेलों की प्लानिंग बताई जा रही है। इस पूरे मामले पर जांच भी की जा रही है, साथ ही साथ राजनीति भी शुरू हो गई है। और आज की दूसरी बड़ी खबर जो है वो हिमाचल प्रदेश से सामने आ रही है, क्योंकि हिमाचल प्रदेश में जीत के बाद कांग्रेस मुख्यमंत्री का नाम तय करने में जुटी है। शिमला में विधायक दल की बैठक के बाद आज पार्टी के पर्यवेक्षक पार्टी आलाकमान को अपनी रिपोर्ट सौंपेंगे। कांग्रेस के हिमाचल प्रभारी राजीव शुक्ला ने बैठक के बाद कहा था कि विधायकों ने एक लाइन का प्रस्ताव सर्वसम्मति से पारित किया है, इसकी रिपोर्ट आलाकमान को सौंपी जाएगी। शिमला में शुक्रवार को कांग्रेस पर्यवेक्षक भूपेंद्र सिंह हुड्डा, भूपेश बघेल और प्रदेश प्रभारी राजीव शुक्ला पार्टी विधायकों के साथ मीटिंग की। हालांकि इस मीटिंग में मुख्यमंत्री के चेहरे पर मुहर नहीं लग सकी, जिसके बाद विधायकों ने एक लाइन का प्रस्ताव पास कर हाईकमान पर फैसला छोड़ दिया। अब पार्टी हाईकमान ही हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री का नाम तय करेगा। इस दौरान शुक्ला ने कहा कि राज्य में कांग्रेस की सरकार बनने पर खुशी है और हम प्रदेश की जनता को दी गई 10 गारंटियों को पूरा करने और बेहतर शासन देने के लिए सब कुछ करेंगे। राजीव शुक्ला ने कहा कि कांग्रेस पार्टी पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह का सम्मान करती है। हालांकि इस दौरान उन्होंने राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री या शीर्ष पद का प्रतिनिधित्व हिमाचल के लिए किसी नेता द्वारा किए जाने की संभावना से जुड़े सवालों को टाल दिया।
और सबसे खुशी की बात थी कि 40 के 40 विधायक यहाँ पे पहुंचे जो आज की मीटिंग हुई, और 40 विधायकों ने एक साथ हाथ उठाकर जो प्रस्ताव पेश किया गया कि हम पार्टी हाईकमान को अधिकृत करते हैं कि वो किसको अपना नेता चुने, और उन्होंने यूनानिमसली सर्वसम्मति से प्रस्ताव पारित करके पार्टी हाईकमान को जो है अधिकृत किया है कि वो जिसको भी चाहे उसको नेता जो है यहाँ पे विधायक दल का चुन सकते हैं। यहाँ पे जब बैठक शुरू हुई तो हमारी प्रदेश अध्यक्ष ने स्वागत किया विधायकों का और प्रस्ताव को पेश किया मुकेश अग्निहोत्री जी ने, और उसका समर्थन जो है सेकंड किया उसको सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने। और इस तरह से सारे विधायकों ने हाथ उठाकर सर्वसम्मति से पार्टी हाईकमान को अधिकृत किया है।
और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए दिल्ली से ब्यूरो चीफ सैयद मुबश्शिर मेरे सहयोगी मेरे साथ जुड़ गए हैं, उनका रुख कर लेते हैं। सैयद, हिमाचल में सीएम को लेकर सस्पेंस अभी भी बरकरार है। हालांकि जो भी बड़े चेहरे हैं वो चाहते हैं कि मुख्यमंत्री की रेस में वो सबसे आगे रहें, लेकिन फैसला अब आला कमान को एक सेंटेंस में भेज दिया गया है। तो हम ये समझें कि हिमाचल प्रदेश में जो आला कमान का फैसला होगा वही अंतिम फैसला माना जाएगा, उसके बाद कोई गुटबाजी नहीं होगी, जो कि हमें कभी कभी राजस्थान में दिखाई दे जाती है।
बिल्कुल काजोल, देखिए कहना गलत नहीं होगा कि जिस तरीके से पूरी सरकार बनी और एक विश्वास और आत्मविश्वास अगर बात करूं तो उसमें इस वक्त कांग्रेस है हिमाचल में खासकर, जबकि गुजरात में नतीजे अच्छे नहीं आए और उनको वहां पर काफी करारी हार का सामना करना पड़ा। हिमाचल का सीन जिस तरीके से बन रहा है, लगातार कल मीटिंग भी हुई, कल जो पर्यवेक्षक यहाँ से गए थे, चाहे वो राजीव शुक्ला हो, चाहे वो भूपेंद्र हो, चाहे बघेल हो या दूसरे जो है भूपेंद्र सिंह हुड्डा हो, भूपेश बघेल हो, ये सब लोग जब मीटिंग की गई तो उसके बाद नतीजे पर निकलना था, लेकिन नतीजे पे नहीं निकल पाए। एक लाइन में जितने भी विधायक आए सबने जीत के एक लाइन में कहा कि आला कमान पे इस फैसले को छोड़ना चाहिए। और अब खबर, ताजा खबर यह है कि 13 तारीख तक सहमति बन के फाइनल ये हो जाएगा कि हिमाचल प्रदेश का मुख्यमंत्री कौन होगा। तो दिल्ली में अब इस आला कमान के ऊपर ये पूरा फैसला डाल दिया गया है। विधायकों ने साफ तौर पर कहा है कि जो भी आला कमान फैसला करेगा वो हमें मंजूर होगा और विधायक एकजुट हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें जो अपने विधायकों को कह सकते हैं कड़ी में पिरो कर रखा है, एक जंजीर बनाकर रखने की जो कवायद है कांग्रेस लगातार कर रही है कि ऐसा ना हो कि इस बार भी हिमाचल निकल जाए। पूरे समर्थन मिलने के बावजूद कह सकते हैं कि बीजेपी जिस तरीके से जोड़ तोड़ के लिए मशहूर है कि जहां पर 2 विधायक थे वहां पर भी सरकार बना ली बीजेपी ने, तो महारत जिस चीज में हासिल है, ऐसा ना हो कि कांग्रेस के विधायक वक्त ज्यादा लगने पर इधर उधर जा सके, जिसको लेकर भी कवायद शुरू की गई है।
और बिल्कुल इसका फायदा कहीं ना कहीं बीजेपी पूरी तरीके से उठाने की कोशिश करेगी। जो 3 निर्दलीय विधायक जीत कर आए हैं उनको भी अपने पाले में लाने की कोशिश होगी। साथ ही साथ जोड़ तोड़ की राजनीति जो है वो हिमाचल में देखी जा सकती है, अगर जल्द ही बड़ा फैसला हिमाचल में कांग्रेस नहीं लेती तो।
बिल्कुल बिल्कुल, ये कहना गलत नहीं होगा काजोल की जिस तरीके से लगातार अभी उठापटक चल रही है, उसके बाद अगर इनको टाइम ज्यादा लेते हैं तो कहीं ना कहीं इसका फायदा उठाने की कोशिश करेगी बीजेपी। और जो अगर जिस गुट से सीएम चेहरा नहीं निकलता तो वो गुट की भी नाराजगी भी कांग्रेस को झेलनी पड़ती है, जिसका फायदा उठाने की कोशिश बीजेपी करेगी। तो इन सब चीजों पर जल्द से जल्द फैसला लेने की जरूरत है। लेकिन आज 10 तारीख हो गई और 10 के बाद 13 तारीख को 3 दिन और बीच में लटकाना कहीं ना कहीं कांग्रेस का थोड़ा सा ढुलमुल जो रवैया रहा है अभी तक का, चाहे वो चुनाव को लेकर हो चाहे वो दूसरी चीजों को लेकर हो, उसको दर्शाता है कि आपका मुख्यमंत्री, इसका मतलब आपने पहले कोई इस तरीके की चीजों पर बात नहीं की थी, इस तरीके की चीजों पर कि सीएम कौन होगा हिमाचल का, उस पर चर्चा नहीं की थी। जब चीजें सामने आ जाती हैं तब उसके बाद आप उस पर काम करना शुरू करते हैं। तो कहीं ना कहीं समय जब लगना शुरू होता है तो उसका फायदा बीजेपी अमूमन उठाती आई है और उठा रही है।
और बिल्कुल सैयद, और ये देखना बेहद दिलचस्प हो सकता है सैयद कि जो परंपरा यहाँ पर हिमाचल की जनता ने चलाई है या जो चलती आ रही है परंपरा, और एक बार फिर से उस परंपरा पर यहाँ की जनता दिखाई दी है, वो परंपरा क्या कांग्रेस जल्द से जल्द जनता के साथ निभाती हुई दिखाई देगी?
तो ये थोड़ा सा जल्दबाजी।
क्योंकि हिमाचल में हमने देखा है कि परंपरा रही है कि 5 साल एक सरकार तो अगले 5 साल फिर किसी और को ही मौका मिलता है, और ये इस बार भी देखा गया है जहां पहले बीजेपी और अब कांग्रेस को मौका दिया है, लेकिन वो मौका किस तरह से कांग्रेस उठा पाएगी ये सबसे बड़ा सवाल हो सकता है।
बिल्कुल काजोल, देखिए हिमाचल का इतिहास रहा है कि 5 साल के बाद कभी सरकार रिपीट नहीं हुई है। उसका फायदा यही मिला कि एक तो एक इतिहास के तौर पर जो वहां के संस्कृति है उसके तौर पर कांग्रेस को दोबारा मौका दिया गया। दूसरी बार कि प्रियंका गांधी वाड्रा ने जिस तरीके से मेहनत की तो उसका भी थोड़ा फायदा मिला। राहुल गांधी ने जो बयान दिया उसका भी फायदा मिला। दूसरी चीज, भूपेश बघेल जो के मुख्यमंत्री हैं वो पहुंचे, उन्होंने अपने रिपोर्ट कार्ड के आधार पर वहां पर जो 10 बातें कही उसमें कहा गया कि 10 चीजें हम ये आपको देंगे, उसका भी फायदा मिला। तो अब कहीं ना कहीं ये जरूर कहा जा सकता है कि अगर जल्दी ये फैसला नहीं लिया जाता तो कहीं ना कहीं नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। जो कांग्रेस का अमूमन ये रवैया रहा है, चाहे वो गोवा की बात हो, चाहे वो दूसरे राज्य की बात हो, चाहे महाराष्ट्र की बात हो, कि कांग्रेस हमेशा सबसे आखिर में आके शुरुआत करती है। तो जब समय निकल जाता है तो कहीं ना कहीं उसके विधायक भी छटकते हैं, इधर उधर जाने की कोशिश करते हैं, पाला बदलने की कोशिश करते हैं और कई ऐसी चीजें होती हैं। तो ये थोड़ा सा कांग्रेस को समझना चाहिए कि जितनी जल्दी हो सके हिमाचल को उसका मुख्यमंत्री दिया जाए और कांग्रेस पूर्ण रूप से बहुमत की सरकार वहां पर बनाने जा रही है और जो गवर्नर हैं उनसे, राज्यपाल से भी मुलाकात करके और सीधे तौर पर अपने सरकार को करना चाहिए। तो समय जिस तरह से बीतेगा कहीं ना कहीं मुश्किलें भी होंगी और गुटबाजी भी ज्यादा बढ़ने की आशंका जरूर होगी। काजोल।
ठीक है सर, शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री कौन होगा, बड़ा सवाल। कांग्रेस पर्यवेक्षक आज एक जो सत्यापन है वो कहीं ना कहीं सौंपेंगे। सस्पेंस क्योंकि लगातार बरकरार है, आलाकमान को रिपोर्ट सौंपने की पूरी तैयारी कर ली गई है। साथ ही साथ ये कहा गया है कि जो भी फैसला आलाकमान का होगा वही अंतिम फैसला माना जाएगा। चलिए आगे बढ़ते रुख करेंगे कुछ और खबरों का। मध्य प्रदेश के बैतूल में बोरवेल में गिरे 8 साल के तन्मय की मौत हो गई है।
84 घंटे तक चले रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद शनिवार सुबह 6 बजे तन्मय को बोरवेल से बाहर निकाला गया। मौके पर मौजूद मेडिकल टीम ने जांच के बाद तन्मय को मृत घोषित कर दिया। मौत की पुष्टि जनसंपर्क अधिकारी एसके तिवारी ने की। बेटे की मौत के बाद परिवार में कोहराम मच गया। अब शव का पोस्टमार्टम कराया जा रहा है। इसके बाद शव परिवार को सौंप दिया जाएगा। बता दें कि मंगलवार की शाम 5 बजे 8 साल का तन्मय दोस्तों संग लुका छुपी खेलते खेलते 400 फीट गहरे बोरवेल में जा गिरा था। घटना के बाद से एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, पुलिस प्रशासन, स्वास्थ्य विभाग, पीएचआई विभाग सहित 250 से ज्यादा लोग मांडवी गांव में रेस्क्यू में जुटे हुए थे। 400 फीट गहरा बोरवेल नानक चौहान नाम के किसान के खेत पर था। 2 साल से बोरवेल बंद था। जब तन्मय उसमें गिरा था उस दौरान वो 55 फीट की गहराई पर फंस गया था। रेस्क्यू के दौरान रस्सी में फंदा लगा के तन्मय को निकालने का प्रयास किया गया, लेकिन कुछ ऊपर आने के बाद प्रयास असफल हो गया और तन्मय 38 फीट की गहराई पर अटक गया। घटना की जानकारी मिलने के बाद रेस्क्यू के लिए बोरवेल से करीब 30 फीट की दूरी पर बराबर गड्ढे की खुदाई शुरू की गई थी। शुरुआत में 46 फीट तक खुदाई करने के बाद 10 फीट हॉरिजॉन्टल खुदाई की गई थी, मगर खुदाई के दौरान पानी और कठोर चट्टानों के कारण रेस्क्यू में बार बार बाधा आती रही। हर बार मुसीबतों को पार करके दोबारा ऑपरेशन शुरू किया गया था, लेकिन अंत में तन्मय को नहीं बचाया जा सका। वहीं दिल्ली नगर निगम के नतीजे आने के बाद कांग्रेस नेताओं के आम आदमी पार्टी में शामिल होने के चंद घंटे बाद रोचक उलटफेर हुआ है। दरअसल दिल्ली कांग्रेस के उपाध्यक्ष अली मेहंदी के साथ ही बृजपुरी वार्ड से कांग्रेस पार्षद नाजिया खातून और मुस्तफाबाद वार्ड से पार्षद सबीला बेगम ने आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर ली थी, लेकिन ये तीनों नेता दोबारा से कांग्रेस में शामिल हो गए। इस घटनाक्रम के कुछ घंटे बाद दिल्ली कांग्रेस के उपाध्यक्ष अली मेहंदी ने माफी मांगी और कहा कि वो अपनी पुरानी पार्टी में शामिल हो गए हैं। साथ ही कहा कि मैं राहुल गांधी और प्रियंका गांधी का कार्यकर्ता हूं। वहीं मुस्तफाबाद से पार्षद सबीला बेगम और बृजपुरी से नाजिया खातून, जो उनके साथ आम आदमी पार्टी में शामिल हुई थी, वो फिर से कांग्रेस में शामिल हो गई हैं। कांग्रेस में वापस जाने की मेहंदी की घोषणा मुस्तफाबाद में विरोध प्रदर्शन के बाद हुई है, क्योंकि कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने उनके इस फैसले का कड़ा विरोध किया था। हालांकि मेहंदी के दोबारा कांग्रेस में शामिल होने की घोषणा के बाद पार्टी के कई नेता उनकी प्रशंसा भी कर रहे हैं। तो दिल्ली नगर निगम के चुनाव में आपने 250 में से 134 सीटों पर जीत दर्ज की है, जबकि बीजेपी के 104 वार्डों में जीत मिली। कांग्रेस ने 9 सीटों पर जीत हासिल की, 3 पर निर्दलीय उम्मीदवारों ने कब्जा जमाया। वहीं कांग्रेस के 2 पार्षद कांग्रेस का हाथ छोड़कर आम आदमी पार्टी के साथ चले गए थे। इसके बाद कांग्रेस के पार्षदों की संख्या घटकर 9-7 रह गई थी, लेकिन बागी नेताओं ने थोड़ी देर बाद फिर से अपना फैसला बदल लिया और कांग्रेस में वापसी कर ली।
45 जहाँ मेरी मिसेज काउंसलर है। हम लोग विकास के मुद्दे को लेकर चले थे। कुछ लोगों ने हमें, आम आदमी पार्टी के लोगों ने हमें अप्रोच किया उसके लिए कि हम जनता का कुछ भला कर सकें, मगर हमारे अली मेहंदी जी और विधायक हसन अहमद साहब ने बहुत काम किया है वहाँ की जनता को देखते हुए। हम दोबारा से यही कहेंगे कि राहुल गांधी जी और सोनिया गांधी जी, माननीय प्रियंका गांधी जी और हमारे अध्यक्ष खड़गे जी के नेतृत्व में हम पहले भी थे और अब भी रहेंगे।
पूरी दिल्ली का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार कि 15 साल से दिल्ली को भारतीय जनता पार्टी ने जो पीछे किया, 15 साल से एमसीडी में कोई काम ना करके दिल्ली की जो बेइज्जती की, दिल्ली की जो शर्मिंदगी की उन्होंने, उसका जवाब दिया दिल्ली ने। और आम आदमी पार्टी को सिर्फ बहुमत ही नहीं दिया बल्कि पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई। और जैसा कि मुख्यमंत्री जी ने आह्वान किया कि हमें दिल्ली को इस देश का सबसे शानदार शहर बनाना है, पूरी दुनिया का सबसे शानदार शहर बनाना है, और इसको लेकर सिर्फ आम आदमी पार्टी नहीं बना सकती, सिर्फ आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता नहीं बना सकते।
और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए दिल्ली ब्यूरो चीफ सैयद मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। सैयद, पहले आम आदमी पार्टी का रुख कर लेते हैं, फिर उसके बाद वापस कांग्रेस में शामिल हो जाते हैं। क्या सियासी ड्रामा चल रहा है दिल्ली में?
<laughs> देखिए काजोल, ये कहना गलत नहीं होगा कि जिस तरीके से पहले कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ते हैं, क्योंकि आम आदमी पार्टी में पहले भी अली मेहंदी ने जाने की कोशिश की थी, लेकिन उस वक्त बात शायद नहीं बनी थी, लेकिन कांग्रेस ने टिकट दिया और जीत के आए, पार्षद बने और अपने साथ दो लोगों को लेकर और दूसरे दिन ही आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर लिया। लेकिन इसका कड़ा विरोध हुआ, जो इलाके की जनता ने कांग्रेस को समर्थन दिया था वो कहीं ना कहीं इनको जो है इन पर दबाव बना और उसके बाद फिर वापसी, घर वापसी अगर कहें तो वो कहना गलत नहीं होगा कि घर वापसी इन्होंने फिर दोबारा कांग्रेस में किया। अली मेहंदी उपाध्यक्ष हैं दिल्ली बीजेपी पर, माफ कीजिए दिल्ली प्रदेश कांग्रेस के, और वहां पर जो है इनको अच्छी पकड़ मानी जाती है। लेकिन आखिर क्या वजह रही कि एक बार आम आदमी पार्टी में गए और फिर कुछ घंटों के बाद, क्योंकि मुस्तफाबाद वार्ड में जिस तरीके से यहाँ पर इनको टिकट देकर भेजा गया, उसके बाद चुनाव जिताया गया, आला कमान जितने थे दिल्ली के बड़े नेता थे सबने मदद की, लेकिन जीतने के बाद तुरंत आप आम आदमी पार्टी में वापस चले गए। तो उसको लेकर जनता, वहां की जो वार्ड की जनता थी काफी नाराज थी। कल इनके खिलाफ पूरे वार्ड में पुतले फूके गए अली मेहंदी के खिलाफ, और दूसरे जो पार्षद थे वो यार एक काम जी काजल।
चलिए ठीक है सैयद, शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो एमसीडी रिजल्ट के बाद कई ऐसे विधायक थे कांग्रेस के जो आम आदमी पार्टी के पास लौट गए, लेकिन जब उन्हें एहसास हुआ तो वापसी उन्होंने की है।
बलरामपुर जिले में थाना तुलसीपुर के अंतर्गत आने वाले ग्राम सभा बिल्हो में बदमाशों ने लूट की घटना को अंजाम दिया। बुधवार को हुई इस घटना ने पूरे जिले में सनसनी फैला रखी थी। पुलिस अधिकारी ने इस घटना का सफल अनावरण 24 घंटे के भीतर किया। घटना में लूटे गए 1,80,000 रुपए के साथ साथ लूटे गए बैग से कागजात को भी बरामद कर लिया गया। इसके साथ ही पुलिस ने घटना में इस्तेमाल की गई कार और देसी तमंचे को भी बरामद कर लिया।
ने मौके का मुआयना किया और कई टीमें हमने गठित की और टीमों के प्रयास का फल था कि हम लोग बिल्कुल 24 घंटे के अंदर सही मुलजिमों तक पहुंच गए और घटना में लूटी गई समस्त रकम बरामद किया हमने। घटना में जो प्रयुक्त गाड़ी है उसको बरामद किया और जो घटना में शामिल जितने लोग थे सभी को हम लोगों ने पकड़ लिया। और इसमें जो मुख्य अभियुक्त है वो डब्लू उर्फ रिजवानुल हक गौरा थाने का हिस्ट्री शीटर है। ये पहले भी कई लूट की घटनाएं कर चुका है और गैंगस्टर में भी इसके खिलाफ कार्रवाई हुई थी और ये बाहर था इस समय। इसके अलावा एक अवधेश कुमार यादव हैं, ये भी 2021 में पिछले वर्ष लूट के एक मामले में।
सहारनपुर के दिल्ली देहरादून नेशनल हाईवे पर कस्बा बिहारीगढ़ के समीप उत्तराखंड की सीमा पर बनने वाले बहुउद्देशीय हब के लिए चिन्हित भूमि का जिलाधिकारी ने निरीक्षण किया। गौरतलब है कि प्रदेश सरकार ने अंतर्राज्यीय मार्गों पर प्रदेश की सीमा पर बहुउद्देशीय हब बनाने का निर्णय लिया है। इसके लिए प्रदेश के 10 जनपदों का चयन किया गया। सहारनपुर के डीएम अखिलेश सिंह ने कस्बा बिहारीगढ़ के समीप बनने वाले बहुउद्देशीय हब के लिए चिन्हित भूमि का निरीक्षण और साथ आए अधिकारी को दिशा निर्देश दिए। निरीक्षण के दौरान कई अधिकारी भी मौजूद रहे। सहारनपुर की सिटी कोतवाली में जहां पर एक युवक फर्जी फूड इंस्पेक्टर बनकर मिठाई की दुकानों पर सैंपलिंग के नाम पर मिठाई की दुकानों से अवैध उगाही करता रहा, जिसकी सूचना मिलते ही पवन कुमार मुख्य खाद्य सुरक्षा अधिकारी सहारनपुर अपनी टीम के साथ मौके पर पहुंचकर फर्जी फूड इंस्पेक्टर को अपने कब्जे में लेकर सिटी कोतवाली सहारनपुर के सुपुर्द कर दिया गया। फर्जी फूड इंस्पेक्टर के ऊपर मुकदमा पंजीकृत करके जेल भेजा जाएगा। पवन कुमार मुख्य खाद्य सुरक्षा अधिकारी सहारनपुर द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि पिछले 2 महीने से लगातार सूचना ऐसी मिल रही थी, लेकिन अब इस पूरे मामले में एक्शन ले लिया गया है। सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ सभी जिलों के आला अधिकारियों को दिशा निर्देश दे रहे हैं कि अपने अपने जिलों की सभी व्यवस्थाओं को दुरुस्त रखें। इसी क्रम में जालौन के पुलिस अधीक्षक रवि कुमार और अपर पुलिस अधीक्षक असीम चौधरी के दिशा निर्देश अनुसार ट्रैफिक इंचार्ज संजय मिश्रा ने सघन चेकिंग अभियान चलाया और लोगों को यातायात के नियमों का पाठ भी पढ़ाया है।
सड़क सुरक्षा और यातायात नियमों के पालन के दृष्टिगत उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा समय समय पर जागरूकता अभियान चलाए जा रहे हैं और यातायात नियमों के पालन करने के लिए लोगों से आह्वान किया जा रहा है। उन्हीं सब के क्रम में आज कलेक्ट्रेट सभागार में सड़क सुरक्षा के संबंध में कलेक्ट्रेट के तमाम कर्मचारियों और कुछ बाहर से आए हुए लोगों को शपथ दिलाई गई कि वो यातायात के नियमों का पालन करें, मोबाइल फोन पे बात करते हुए गाड़ी न चलाएं, सीट बेल्ट का इस्तेमाल करें, हेलमेट का इस्तेमाल करें और दारू ना पिएं, दारू पीकर गाड़ी ना चलाएं।
और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए news world india के साथ।